राम राम, सत श्री अकाल भाई सारे भैया ने। आपके अपने YouTube channel Sukhbir Dhanda dairy farm पर आप सब भाइयों का स्वागत है। जो भी भाई चैनल से नए जुड़े हैं, वीडियो को देख पा रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे घंटी का बटन भी दबा दें भाई, ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सब भाइयों को मिलता रहे। जो भाई अपने Facebook page Dhanda Murrah farm से जुड़ना चाहते हैं, पेज को लाइक करें, फॉलो करें और वीडियो अच्छी लगे तो वहाँ पर भी शेयर करें भाई। आज का वीडियो अपने ही dairy farm से है भाई। जो रूटीन वर्क है उसमें जैसे आप ये वीडियो में पहले शुरुआत में भी देखा और अब भी देख रहे हो, ये जो सफ़ेद मैट हैं ये नए डाल दिए अपने पशुओं के नीचे भाई। इनके नीचे पहले मैंने डाले थे दो तीन मैट, एक भाई का फ़ोन आ गया और उसको ज़रूरी चाहिए थे भाई, वो आए हुए थे इस एरिया में तो मैंने गंगा के नीचे थे वो मैट दे दिए थे उठा के। लेकिन आज सभी के नीचे ही, इनके तीनों के नीचे नए डाल दिए, आगे वालों के नीचे पुराने ही है। बढ़िया रहे भाई, अच्छा है। ये पुराने मैट हैं और बढ़िया चले हैं भाई। मेरे तो बहुत दिन हो गए चलते हैं ना, और आगे देखो के पता लगा है, क्योंकि कई बार किसी भाई के बहुत फ़ोन आवे हैं या किसी के माध्यम से पूछे हैं तो भाई गारंटी गारंटी तो किस चीज़ की भाई, गारंटी गारंटी कुछ नहीं, लेकिन चला अच्छे हैं। कल को किसी के लामे के हकदार हुआ कोई फ़ायदा नहीं इन बातों का, लेकिन अच्छे चले हैं भाई। ये अपने पास वो न्यू भैंस लेके आए थे जो आपको पहले देखी होगी, महीने के पहले इसकी वीडियो भी देखी थी आप लोगों ने। तो इसका भी बच्चा चढ़ाई कर गया भाई, कई दिन पहले कर गया था, मैं नहीं वीडियो डाली। वो थोड़ा धूप में रह गया और उसकी वजह से बुखार बन गया और फिर वो चढ़ाई कर गया। तो लेकिन झोटी इतनी ठंडी निकली कि भाई आगे दाना डालो या आटा लगाया तो बस थोड़ा हाथ हाथ मारा और साथ के साथ पहुंचा हुआ। तो उसमें चलो ये भी फ़ायदा हो गया कि भाई पशु ठंडा निकले और एक तो वही बात है टिक्कियों पे रो उस पर चला लाता फजीता रहे कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन ये ठीक रही भाई, बहुत शांत स्वभाव की झोटी है। इसके नीचे कटड़ा था और चुआई भी अच्छी है झोटी की, ये नहीं कह सकते कि भाई चुआई माड़ी है, बहुत अच्छी चुआई है और दूध भी अच्छा कर रही है। देखो उम्मीद तो है कि भाई अभी इसको गुड़ तेल देने लगे हैं, क्योंकि गुड़ तेल कई पशुओं को सेट हो जाए, कईयों को नहीं होता। अगर इसको सेट हो गया तो उम्मीद करेंगे कि झोटी बीस किलो दूध आप सब भाइयों को भी दिखा देंगे भाई। और अगर थोड़ा बहुत कम रहा तो भाई फिर क्या पता मौका मिले ना मिले, ना भी दिखा पावा। लेकिन देखें साथ ही साथ झोटी ने पहुंचाई और चुआई भी भाई, जैसे मेरा तो रूटीन का काम जैसे जो मैं करूँ हूँ बे चुआई का बहुत बड़ा योगदान रहा इन चीज़ों में। पशु का अगर जैसे मिल्किंग में पशु लगावा हाँ तो अगर कोई अलग से बंदा या कुछ आप और बंदे को बिठावांगे या वो अंगूठों से चो रहा है, भैंस को मुट्ठी की आदत है तो भाई उसमें पशु आधा किलो तीन पा दूध भी कम दे दे और भाई ज़्यादा भी कम कर दे। क्योंकि जिस तरह मुट्ठी की चुआई से पशु रिलैक्स फील कर रहा है, ये नहीं कि भाई क्यों अंगूठा तो आप उसके थन में जैसे अंदर से गाढ़ के ने निकालांगे कि भाई दबाव देवांगे थन पे, और इसमें राम राम से जे भाई देखो चुआई मैं बहुत से भाइयों की देखी, लेकिन नरेश भाई है जो बूढ़ा खेड़ा से, नरेश बेनीवाल, उन उसकी और उनके घर वाले दोनों ही जब चुआई करें भाई ये नहीं पता लगता कि भाई चुआई कर रहे हैं कि नहीं। खासकर नरेश भाई की, वो बस थन के पास से हाथ थोड़ा हाथ हिलता महसूस हुआ है और वो चुआई करके अपना, जब वो रेशमा जैसी भैंसें इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस किलो दूध दे हैं तो वो मिनटों मिनटों में खड़ा हो जाए जल्दी ही, और ना नू दिखेगा कि भाई हाथ ही ले हैं। देखो मेरे तो हाथ में ऐसे दिख रहा कि भाई हाँ दूध निकाल रहे हैं, वो उसका नहीं महसूस होता। आप अगर रेशमा की चुआई की कोई वीडियो भी देखना चाहें तो पीछे निकाल के देख सकते हैं, लेकिन चुआई होनी चाहिए भाई मुट्ठी की ही। मैं कई भाई जैसे अंगूठे से निकाल रहे हैं तो उनमें थोड़ा दिक्कत तो आवे है भाई। और ये जैसे रूटीन का ही काम है भाई, शाम के टाइम इसी टाइम मिल्किंग हुआ है, जैसे माता परली साइड में तेल मार रही है, कई बार ये मक्खियाँ मुक्खियाँ थोड़ी बहुत तंग कर दे हैं भाई। क्यों बीच में अगर मैं नहीं बोलूँगा तो वीडियो में भाइयों के कमेंट आएंगे कि भाई आप ये क्या मार रहे थे वीडियो इसमें फुहारे के साथ। ये मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ भाई इस मैटर पे कि भाई जैसे कई भाइयों के अब भी आ जाए फ़ोन, जैसे मक्खियों के लिए डीजल और सरसों का तेल दोनों समान मात्रा में मिला के, और वो कई बार उन फुहारों से नहीं लगते तो इस फुहारे से आप मिला के, जैसे ये फुहारा ठीक रहे। पहले तो मैं भी लेके आया था लेकिन अब अपने पास नहीं है भाई ये। ये देखें वो अगले थनों की चुवाई मैं कर दी भाई, और ये पीछे वाले थनों की चुवाई करने लग रहे हैं।
मैं भी भाई वेट तो बहुत बढ़ा लिया, लेकिन वही बात हो जे है, पानी छोड़ो अब तो हवा भी लगने लगी, लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं, सक्षम हाँ दूध दाध निकालने में निकाल लिया भाई बढ़िया तरीके से, क्योंकि शुरू से ही आदत जब सीखे थे उस टाइम पे शुरू में ऐसी भैंस मिली थी कि भाई वो बहुत हार्ड चुवाई की थी, तो उसके बाद वो उसने ही पका के निकाल दिए बाहर के भाई जा कितनी ज़्यादा सख्त चुवाई वाली की धार निकाल लिए तो निकाल देगा। तो ये तो बहुत मोटी चुवाई की झोटी है, थन ऐसे लगे हैं जैसे खारकी के हों, टाइट चढ़ेगी है, लेकिन दूध की अच्छी है भाई। देखो दूध का रेट कम है, जो फीड आपा या और चीज़ों को देखते हुए कम है, लेकिन फिर भी चलो ये तो अपना ये हो गया भाई घर दूध पीने के लिए भी रखनी है और ख़र्चा भी है और कुछ सेल में आ जाए, कोई पशु सेल हो जाए साथ के साथ, ये तो अपनी मजबूरी है भाई। इसमें तो पशु पहले तो वही बात है, अपना शौक़ तो है ही है, लेकिन जो खर्चे नहीं निकल रहे या सब चीज़ों के रेट महंगे और दूध सस्ता देना पड़ रहा है, वो एक मजबूरी ही ऐसे बन गई भाई, जो घर पे रख लिया उससे अलग दूध तो देना ही देना पड़ेगा। ये देखें भाई मुट्ठी से ही मेरी चुवाई हुआ है, इस भैंस की मैं चुवाई करने लग रहा हूँ तो मुट्ठी से ही करा हाँ पर। शुरू में तो जब चुवाई करने की आदत डाली उस टाइम पे एक हाथ की मुट्ठी दाबिया करते और एक का गूंठा लगाया करते, क्यों शुरू शुरू में सीखे है जो उन चीज़ों में धीरे धीरे सुधार आवा है। लेकिन आज के दिन चलो सभी भाई करें हैं अपने पशुओं के पास जैसे लेके आवा हाँ, लेकिन अगर जे दो चार पाँच धार का फ़र्क है वो भी ये हो जाएगी भाई हाँ इस थन में दूध कम है इसमें ज़्यादा है। और चलो व्यापार लाइन में तो भाई सीखना भी ऐसा ही पड़ा है, अगर जे कम ज़्यादा दूध की ले आवा फिर दिक्कत आओ भाई उन चीज़ों में। ये जो भी भाई चलो अंगूठे ही करें तो भाई कोशिश कराया करो मुट्ठी से चुवाई हो है, उसमें पशु रिलैक्स फील भी करेगा, पहिया दूध ज़्यादा भी देगा भाई। या मैं तो देखा है क्यों आप जे अगर और न बिठा दें दूध काटने या कोई अंगूठा था या ज़्यादा खिंचाई वाला, जैसे चलो निकाल तो मैं भी थोड़ा खिंचाई करके ही रहा हूँ, फिर इतनी नहीं नॉर्मली ही है, तो कई भाई वैसे ज़्यादा खिंचाई करने लग जाए हैं थनों की, तो उसमें दिक्कत मानना है पशु, ये तो अपन नहीं पता भाई स्ट्रेस तो लेवे लेवेगा। ये देखें झोटी की चुवाई के हिसाब से ये साढ़े चौदह साढ़े चौदह किलो के लगभग की बाल्टी है, लेकिन अच्छी रहेगी दूध की भाई। अभी तो ये नहीं कहूँगा कि भाई देखो वो बाल्टी ने देख कर मैं ये नू कह दूँ कि भाई ना इतना दूध हो गया, वैसे डब्बे मारने होंगे तो डब्बों के अनुसार तो चलो क्या पता ये दूध मैं दस लीटर भी नाप देंदा, लेकिन नहीं भाई जो होगा कंडे पे रख के जैसे अंदाज़ा होगा कि भाई बीस किलो दूध तक जाएगी, तो वही बात है, वही दिखावांगे भाई। और एक और हो गया भाई, जैसे चलो कटड़ा परमात्मा ने प्यारा होया तो उसमें धीरे धीरे सेटिंग पकड़ गई भाई। चाहे ये उन्नीस किलो दूध दो, चाहे अठारह दो, चाहे बीस दो, वो डलना सारा डब्बे में ये किस्म का कि भाई अपना डेयरी में जावे चाहे घर रखो, क्योंकि बच्चे का जब तो थोड़ा और ज़्यादा मन में फील होता कि भाई ये भैंस दूध ना देंदी, जैसे एम उनतीस वाली सेट नहीं हुई थी, अब धीरे धीरे होने लगी कि भाई भैंस दूध नहीं दे रही, डेली टीके लगाने पड़े। मैं इसको एक मिल्कोप्लेक्स की गोली दी पाँच चार दिन, वैसे भी उसको भी दी, वो भी सेट होने लगी अब तो। और एक सोका होम्योपैथी की अमित भाई का अपना चैनल है द फार्मिंग लीडर इंडिया के नाम से, तो अमित ढांडा का है वो चैनल, उसने उस पर सारी डिटेल दी है भाई कि भाई जो बच्चा कई बार मर जाए या पशु चूक करने लग जाए तो उन चीज़ों में वो काम करे है। और अमित भाई ने मेरे को बताया था, देखो अपने को जो भाई बता दे आप एक बार यूज़ करके ज़रूर देखा हाँ जो भी चीज़ हो है, लेकिन ऐसा नहीं कि भाई नहीं यूज़ करी और नु कह देना वो चीज़ बुरी है। आप सब चीज़ों की ट्रायल करके मैं बहुत से दवाइयों के रिजल्ट निकाले भाई। उसमें मिल्कोप्लेक्स देवा एक तो भाई दो गोली सुबह दो शाम को, और एक ए एम पी एम के नाम से आवा है अशोका होम्योपैथी की। देखो ऐसा नहीं कि भाई आप कदे उनका एम आर लग नहीं देखा होगा, जो चीज़ का रिजल्ट आ गया वो सब भाइयों के साथ शेयर कराया। ए एम पी एम है, दूध निकालने से एक डेढ़ घंटा पहले देनी पड़ा है, एक घंटा, और मिल्कोप्लेक्स भी साथ ही दे दी थी भाई। तो उसमें ठीक रूटीन पकड़ गई और बढ़िया रही। उम्मीद तो है कि भाई बीस किलो दूध करेगी। और देखो टाइम मौके की बात है, ये रूटीन का दूध है, इसका गुड़ तेल चालू किया है, देखो मान गई तो भाई बीस किलो तोल के दिखा दें, नहीं माना तो भाई यो अपने घर बरतने लग रहे हैं। और बहुत से भाइयों की रिक्वायरमेंट थी मैट के लिए, मैं जो पशुओं के नीचे थे वो भी उठा के दे दिया आपको वीडियो में पहले भी बताया। लेकिन अब जो भाइयों की डिमांड थी, कल से जाने लगे हैं, आज भी जाएंगे। तो आज मेरे ख्याल में झज्जर साइड से एक भाई आएगा, उनको नौ दस मिनट लेके जाने हैं। तो जिस भी भाई की रिक्वायरमेंट हो वो ले जा सकता है भाई। अभी तो पड़े हैं, एक गाड़ी मंगवाई है और वो अपने पशुओं के नीचे अपनी ज़रूरत के हिसाब से मैट बिछा सके। तो आप सब भाइयों को वीडियो कैसी लगी कमेंट के माध्यम से अपनी राय ज़रूर दें। लास्ट तक वीडियो को देखने के लिए आप सब भाइयों का धन्यवाद जी।